नमस्ते बच्चों, मैं आपकी हिंदी की अध्यापिका कविता स्वामी। आज हम कक्षा छः का पाठ चार पढ़ेंगे, जिसका नाम है चाँद से थोड़ी सी गप्पे, जिसके कवि हैं शमशेर बहादुर सिंह। जैसे इस नाम से ही पता चल रहा है, चाँद से थोड़ी सी गप्पे, यानी कि बातें। इसी के बारे में इसमें वर्णन किया गया है। हम कविता पढ़ने से पहले उसके बारे में जानेंगे कि इसमें कवि ने क्या बताया है। चाँद से थोड़ी सी गप्पे कविता शमशेर बहादुर सिंह द्वारा लिखित है। इस कविता को कवि ने एक दस ग्यारह साल की एक लड़की के मन का वर्णन किया है। वह जिज्ञासु प्रवृत्ति की होने के कारण चाँद से कई सवाल पूछना चाहती है और उनके बारे में अधिक जानना चाहती है। किन के बारे में? चाँद के बारे में। वह चाँद से पूछती है कि क्यों वे तिरछे नज़र आते हैं? वह सारे आकाश को चाँद का वस्त्र समझती है और जो सितारे हैं उन्हें उन पर जड़े सितारे समझती हैं और चाँद के घटने बढ़ने को वह एक बीमारी समझती है। अब हम कविता पढ़ेंगे। गोल है खूब मगर आप तिरछे नज़र आते हैं जरा। आप पहने हुए हैं कुल आकाश, तारों जड़ा। इसमें कवि शमशेर बहादुर सिंह उस लड़की के माध्यम से कहते हैं कि आप गोल हैं खूब, मगर आप हमें तिरछे नज़र आते हैं। आपने पूरे आकाश का, कुल आकाश, पूरे आकाश का वस्त्र पहन रखा है और वो भी तारों से जड़ा हुआ, मतलब भरा हुआ। सिर्फ आपका मुँह ही खुले हुए हैं। आपने सारा शरीर तो आकाश से ढक रखा है, परंतु अपना मुँह ही खोल रखा है। गोरा चिट्टा गोल मटोल, वो भी गोरा चिट्टा है और गोल मटोल है। अपनी पोशाक को फैला हुए चारों शिमत, शिमत का अर्थ क्या होता है? दिशाएँ। अपने पोशाक को चारों दिशाओं में फैलाए हुए आप कुछ तिरछे नजर आते हैं, जाने कैसे। खूब है गोकी वाह जी वाह। प्रसंग पढ़ेंगे हम। इसमें श्री शमशेर बहादुर सिंह ने लिखा है कि दस ग्यारह वर्ष की एक लड़की पूर्णिमा के चाँद को देखकर तरह तरह की कल्पनाएँ करते हुए उसे संबोधित करती है। व्याख्या पढ़ेंगे हम इसकी। इस काव्यांश में बच्ची चाँद को देखकर कहती है कि वह गोल है पर तिरछे नजर आते हैं। वह आकाश को उनके वस्त्र बताती है, साथ ही आकाश में छाए तारों को उनके वस्त्र के सितारे जो चमक रहे हैं। चाँद का सारा शरीर वस्त्र से ढका है, केवल चाँद का गोरा चिट्टा गोल मुंह ही दिखाई देता है। अब हम दूसरा पहरा पढ़ेंगे।
हमको बुद्धू ही निरा समझा है, हम समझते ही नहीं जैसा कि आपको बीमार है। इसका प्रश्न पढ़ेंगे हम। इस कविता की रचना श्री शमशेर बहादुर सिंह ने की है। दस ग्यारह वर्ष की एक लड़की अपनी कल्पना में चाँद से बातें करती है। सरलार्थ है इसका। लड़की चाँद को संबोधित करती हुई कहती है कि मुझे पता नहीं, पर थोड़े से तिरछे दिखाई देते हैं। यद्यपि आपका यह रूप आकार सुंदर है, पर हम आपको भली भांति जानते हैं। क्या आपने हमें निरा मूर्ख समझ रखा है? क्या आप हमको नहीं समझते? हमें पता है कि आपको एक बीमारी है। लड़की क्या कहती है? हम आपको समझते हैं कि आपको एक बीमारी है। तीसरा पहरा पढ़ेंगे हम। आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बढ़ते ही, यानी कि बढ़ते ही दम नहीं लेते हैं। जब तक बिल्कुल ही ना गोल हो जाए, बिल्कुल गोल। यह मरज आपका अच्छा ही नहीं होने में आता है। इसका प्रश्न पढ़ेंगे हम। इस कविता की रचना श्री शमशेर बहादुर सिंह ने की है। दस ग्यारह वर्ष की एक लड़की अपनी कल्पना में चाँद से बातें करती है। वह मानती है कि चाहे बहुत सुंदर है, वह मानती है कि चाँद बहुत सुंदर है, पर उसे बीमारी है। सरलार्थ करेंगे। लड़की चाँद से बातें करते हुए कहती है कि आप बीमारी के कारण ही जब घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और आपका आकार छोटे से छोटा होता जाता है और फिर आकाश से गायब ही हो जाते हैं। लेकिन जब आप बढ़ने लगते हैं तो आप बढ़ते ही जाते हैं और आपका बढ़ता आकार हटने का नाम ही नहीं लेता। जब तक आप बिल्कुल गोल मटोल नहीं हो जाते, आप बढ़ते ही जाते हैं। पता नहीं घटने बढ़ने की यह बीमारी आपको कब से है। आप ही यह बीमारी ऐसी है कि ठीक होने का नाम ही नहीं लेती। अब हम इसके शब्दार्थ करेंगे। सिमत, सिमत का अर्थ क्या होता है? दिशाएँ। निरा, निरा का अर्थ क्या होता है? पूरा। दम, दम का अर्थ क्या होता है? सांस। मरज, मरज का अर्थ क्या होता है? बीमारी।
बिल्कुल गोल। बिल्कुल गोल का अर्थ क्या होता है? पूरी तरह गोलाकार। सुलभ। सुलभ का अर्थ क्या होता है? आसानी से प्राप्त किया जाने वाला। ठीक है, आज हम इतना ही पढ़ेंगे, कल इसके हम प्रश्न उत्तर करेंगे।